बश्कार दोस्तों आसा करता हूं कि आप स्वस्त हूंगे अभी हम लोग के मैप के बारे में पढ़ेंगे जिसको कि आप करनौ मैप भी कह सकते हैं ठीक ना के मैप का ही मतलब कहले जे करनौ मैप है करनौ मैप का capital first letter कहले जे use किया गया है जिसको कि हम short form में कहते हैं के मैप देखें अभी तक अपने पढ़ा होगा जैसे कुछ equation आपका दिया हुआ expression जो था मान लेजे कि y equal to दे दिया है a b c plus a b bar c bar plus a bar b c plus कुछ इस प्रकार से आपका expression दिया हुआ як इसको करना क्या है simplify करना है क्या करना है simplify करना जब आप इसको simplify करेंगे तो कुछ आपका यहाँ हुआ रिजल्ट मान लेजे a b plus b c कुछ आयसा आपका आएगा देखें यह नहीं आएगा इसको जब आप nurses by some बनके आएगा फहें तो वह क्या हुआब इसको आपने reduce किया त expression को minimum तक कह लिजिए कि उसके बाद को solution नहीं होगा मतलब इसको जब आप solve किजेगा तो यहां पर कुछ जो भी expression आएगा इसके बाद को solution हमारा नहीं मिलेगा मतलब बिल्कुल ही reduced form में हो गया बिल्कुल minimum form में आ गया हमारा तो इस minimum form में लाने के लिए ही हम लोग क्या करते है के मैं आपका इस्तिमाल करते हैं है ना आगे जब question करेंगे ना तो उसको हम आराम से करेंगे question कि किस प्रकार से यह होता है जैसे कि अब एकवा example में अगर लेना चाहा है तो आप जैसे देखें मैं आपको बता दूँ कि example आपका है a b plus b a bar plus a b ठीक है कुछ ही इस प्रकार से expression दिया हुआ है इसको अगर आप solve करेंगे तो क्या होगा यह और यह percentage रहेगा a b plus a bar b हो जाएगा जब आप b को करेंगे तो यह हमारा a plus a bar हो जाएगा ठीक है तो यह हमारा final क्या हो गया बी अब क्या यह बीस से भी आगे solve किया जा सकता है क्या नई बीस से आगे solve किया तो यह हमारा सबसे minimum form में आ गया इस boolean expression के लिए यह सबसे minimum form में आ गया तो इसी minimum form में लाने के लिए हम लोग k map का इस्तिमाल करते हैं समझ में आईगा k map का इस्तिमाल करते हैं बिल्कुल इसके minimum form तक ले आने के लिए और कह सकते हैं कि अगर हम k map का ही उज़ करते हैं तो हम आगे बताएंगे आपको कि इसके मदद से आप number of gate को भी घटा सकते हैं जैसे कि यहां पर आपका gate का संख्या कितना होगा एक gate इसके लिए एक दो दो तीन है ना तीन gate हो जाएगा प्लस चार gate और प्लस पांच गेट होगा total five number of gate होगा कैसे आगे हम बताएंगे ठीक ना लेकिन इसको जब आप solve किये हैं तो यहां पर हमारा क्या सिर्फ और सिर्फ भी मिला समझे तो एकदम minimum form में आ जा रहा है ठीक तो इसी के मदद से कह लिए के मैप के मदद से भी हम इसको आसान तरीके से solve कर सकते है राइट चले देखिए it is a mapping technique या mapping technique है या कह लिए एक method है या process है to reduce the boolean expression in its minimum form या बिल्कुल इसके minimum form में लाने के लिए किसको minimum form में लाएगा तो boolean expression ठीक है ना तो किसी भी boolean expression को इसके minimum form में लाने के लिए हम लोग क्या करते हैं के मैप का इस्तेमाल करते हैं या एक process कह लिए या mapping technique कह लिए ठीक ना it helps to reduce the number of a gate required to design the logic gate यह क्या करता है logic gate का जब आप design करते हैं तो उसमें अलग-अलग gate होता है जैसे basic gate हो गया या फिक universal gate होगा इन सब का इस्तिमाल करते हैं तो हम लोग जो gate का संख्या होगा जैसे चार्ड और gate होगा या तीन end gate होगा तो इसको भी हम reduce कर सकते हैं with the help of a camera मतलब कि हम सिर्फ बिल्कुल ही उसको minimum form तक solve करके लेगे चले जाता है यह आप कर सकते हैं कि जब आप logic circuit बनाईएगा तो definitely हमारा क्या होगा कि gate का संख्याज होगा वो reduce हो जागा अब आगे देखिएगा इसको आप focus करके लिखेगा यह आपके लिए काफी cell हो सकता है पहले heading डाल लिजेगा उसके बाद आप लिखेगा number of cell in k map for two variables जब आपके पास दो variable होगा या जब आपके पास दो literals होगा तो total number of cell कितना होगा इस चीज़ को हमें समझना है ठीक है देखिए तो number of cell जो होता है न वो आपको find किया जाता है जैसे दो variable है हम लिखेंगे दो पर पावर दो तीन variable है तो दो पर पावर तीन ठीक है कुछ इस तरह से हम लोग number of cell को find करते है तो जैसे आपके पास है दो variable या समझ लिजिए इसी को हम क्या बोल रहे थे और लिटरल से भी बोल रहे थे तो इसका क्या हो जाएगा total number of cell कितना होगा दो पर पावर दो मतलब कितना होगा चार अब देखिए चार वेडियेवल हमारा हो गया तो इसको अगर हम cell के रूप में अगर represent करने का कोसिस कर रहे तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमारा क्या हो चार से लोग एक दो तीन और यह चार हो गया ठीक चार सेल हो गया ध्यान रखिएगा हम इसमें वैल्यू नहीं लिख रहे है यह number of a cell लिख रहे है कि कितना ब्लॉक यहां पर बना या कितना सेल बना तो total हमारा कितना हो गया चार सेल बन गया राइट तो यह हो गया आपका next लोग बात करते हैं तो लिख लिए उसके बात number of a cell in k map for three variables ठीक है for three variables जब तीन वैरियेवल की बात करेंगे तो मान लेते हैं को हमारे पास है a, b, c इसके बाद आप लिख लिजिए कि हमारा कितना cell कितना बनेगा तो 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 पर तीन बड़ावर कितना हो जाता है आठ हो जा कि आप यहां पर इस तरह से आप उसको बना सकते हैं, दिखिएगा एक यह गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आप, फिर से मैं बोल रहा हूं मैं इस cell में जो value है उसको नहीं लिख रहा हूं मैं यहां पर cell लिख रहा हूं कितना cell है, तो total कितना cell हो गया, total 8 तो इसको आप ऐसे भी अप बना सकते हैं या इसी को आप और चाहें तो वर्टिकल भी आप इस परकार से बना सकते हैं तो इस तरह से आप इसको बना लिजेगा याद रखिए यह लिखने का ज़रुवत नहीं है अल्रेडी आप इसको काउंट करी लिए हो तो लिखने का कोई मतलब नहीं बनेगा आपका है अपको सिर्फ आपको क्या करना है तो पर पावर एन की बात करें तो दो पर पावर चार कर दिजें नतलब कितना निकल के आएगा 16 हो जाएगा हमारा 16 हो जाएगा इसको लिखते चलिएगा आप साथ में है ना यह सब लिख लिजेगा अब यहां पर देखिए टोटल नंबर अफ वरिडियेवल अगर 16 है सेल का संख्या आपका चार है तोटल सेल जो है आपका कितना सोला है तो इस प्रकार से आप सेल को बना सकते हैं यहां पर होरिजेंटल वर्टिकल कोई मतलब नहीं रखेगा क्योंकि यह असक्वाइर है तो यहां पर बिगिन एगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दर से ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा और सोला टोटल नंबर कितना हो गया यहां पर कितना हो गया एट चलिए अब आगे हम लोग बात करेंगे पैरिंग का कि किस प्रकार से हम नंबरिंग समझे लिए फिर बात करेंगे तो सबसे पहले आप हैडिंग बना लेजिए नेमिंग है ना नेमिंग गणर नंबरिंग यह समझे छहां आसनी करेंगे नहीं तो फिर बने गा नहीं आप से इत से यह अपने आपником के मब दे सकते हैं या किस प्रकार से हम जब solve करेंगे ना तो उसमें numbering का ज़रूरत परेगा तो कैसे हम कर सकते हैं इसी चीज़ को समझना है तो सबसे पहला heading आप बनाएए four two variables four two variables तो अपने पास variables कितना है दो है ना जो कि हम उसको मान लेते हैं कि एक variable a हुआ और दूसरा variable b हो गया राइट two variables अपने पास जो की variables अगर बोला जाए तो कौन-कौन सा हो गया हम मान दिये क्या a और b इसको साथ में लिग लिजी नहीं तो आप confused हो जाईए चलिए यहां पर हम तो सबसे पहला काम मैंने क्या बताय था कि total number of a cell कितना होगा इसमें आप उसको पहले बना देज़े चलिए यहां हमने क्या किया total cell कितना था अपने पास? चार सेल था, हो गया, चार सेल हो गया, एक, दो, तीन और चार सेल हो गया, क्योंकि दो हरियावल के लिए सेल के अक्संग है, केतना तीन, अब यहाँ पे एक ऐसा करके एक डंडा बना लिजिए, अब यहाँ पे लिखिए A, और यहाँ पे लिखिए B, आप इसको उल्टा भी सकते हैं यहां पे आप लिख लिजिए यहां पे आभी आप लिख सकते हैं यहां पे भी लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है गलत आपका नहीं होगा बट सिक्वेंस आप ध्यान रखेगा तो मैं यहां पे आभी आपको consider कर ले रहा हूं क्या a सिर्फ और सिर्फ क्या consider कर रहा हूं a consider कर रहा हूं और यहां उपर पर क्या रख रहा हूं b अब देखिए यहां पर हम बनाते हैं इसको b बार और यह हो गया b यह हो गया आपका a बार और यह हो गया आपका A समझ में आई बात क्या क्या कर दिये इस वाले और जंटल वाला में जो इधर A लिए तो ये इधर के लिए हो गया इधर B लिए तो ये इधर के लिए हो गया ठीक ना ये इधर के लिए और A लिए तो ये इधर के लिए इधर हम B लिखते और इधर यहां A रहता तो इधर हम क्या लिखते ए लिखते अब इसको हम आगे बढ़ाते हैं तो यहां पर हम लिखे क्या A बार फिर लिखे A B बार फिर लिखे B इसको आप ध्यान रखेगा ठीक है इसको ध्यान लखेगा भूलिएगा मत अब यह बूलेग एक BCD भी रह गया है और आपका एक grey code भी रह गया है तो दोनों के बारे में मैं आपको बता दूँगा ठीक ना चलिए तो अगर इसको अगर आपका लिखना हो जैसे इसको तो हम इसको क्या लिख सकते हैं तो यहां पे A बार हो जाएगा और इसको B बार लिख सकते हो ठीक है यहां पे A बार और यहां पे क्या होगा B यहां पे अगर लिखेगत क्या होगा A B बार और यह क्या हो जाएगा A और B, ठीक है यहां तक कोई दिक्कार नहीं, समझ में आए, यह A बार और यह B बार, यह A बार और B, यह A और B बार, यह A और B हो गया, ठीक है न, अब देखें, यह जो भी हम टर्म लिख रहें न, वह हम लिख रहें SOP के लिए, जितना भी अभी हम पढ़ रहें, SOP के लिए इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे POS के लिए तो सबसे पहले आप SOP को ध्यान दीजेगा तो SOP में हम लोग जो complemented रहता था उसको क्या लिखते थे 0 और जो uncomplimented रहता था उसको क्या लिखते थे 1 तो अगर इसको हमें लिखना हो तो क्या लिख सकते है सको D zero जीरो इसको क्या लिखए है जीरो और वान इसको 1 और जीरो और यह हमारा one or one अब same यह यहां आते हैं 421 ये था हमारे पास कितना variable है मांतर 2 variable हमारा कुछ यह चलेगा तो इसको अगर हम लिखें तो यह क्या हो सकता है अगर यह 0-0 रहा तो मतलब यह 0-1 इसका मतलब 1 यह 1-0 इसका मतलब 2 और यह 1-1 मतलब 3 देखें यह 0-0 है इसका मतलब यहां पर क्या होगा यह 0-1 यहां पर हमारा क्या होगा 1 यह 1-0 यहां पर हमारा क्या होगा 2 और यह 11 इसका मतलब यह क्या हो गया तीन समझ में आया देखिए या तो आपके पास जब question रहेगा ना तो कुछ इस प्रकार से रहेगा मालेज़े कुछ इस प्रकार से रहेगा और इसको कहेगा solve करने के लिए अभी मैं बता रहा हूं सिर्फ आगे solve करेंगे हो question जब करेंगे ना तब solve करेंगे तो इस हिसाब से हमें क्या करना है इस column में या इस cell में digit को भर देना या आपको कुछ ऐसा दिया रहेगा बीसे कुछ यह हो गया और आपको कुछ ऐसा दे देगा mean में जीरो वान और धृडडि कुछ ऐसा देदेगा तो इसको इस हिसाब से हमें भरना है जैसे रघटी दे दिया चलिक बलगे हम करेंगे ना question को cond Remote करेंगे वहां पर आप अच्छे से इसको समझेगा पहले आप इतना ध्यान रखेगा खिलियर है यहां तक कोई confusion नहीं होना चाहिए आपको राइट चले आगे बढ़े हैं कि मैं इसको आप लिख कर लिजए तो आसान होगा जीरो ये वन ये दो और ये तीन केल्यर है यहां तक आप समझ गया होंगे ओप सो आगे हम बात करते हैं कुछ दूसरा कर लिजे फूर त्री वेरियेवर आप देखिए थ्री वेरियेवल में आपके पास सेल का संख्या कितना था एट था उसमें मैंने आपको क्या बोला था कुछ इस तरह से बनाने के लिए ये आपका हो गया यह आपका एक एक दो अड़िधर कर दिजा चार टोटल कितना होगी आपका सेल का संख्या चार इसी को आप भर्टिकली भी बना दिजिए को गलत नहीं होगा बट एक ही फॉर्मेट में रखेगा तो आसान होगा आपको समझने में कंफ्यूजन नहीं होगा नहीं तो पता चलेगा कभी बुलिएगा इसको करें तो यह आपको एक फॉर्मेट को कर लिजेगा दोनों में आंसर आपका सेम आएगा अंतर नहीं होगा जैसे यह कर लिए ठिक अब यहां पर देखिए चुकि हमने पास कितना है तीन वेरियबल है ह हमान लिए अ यहां चुक्किया हम इधर लेंगे एक और इधर हमारा चार रहे है तो इधर हमें लिए क्या गए Christ रइचिंध रुब्त के लिए ठीधर और णे और लो रहा धिक्त है। सेम हाँ साल यह यहां पर लिख दीए इए आजच और З कुछ इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं इसको फिर से धियान रखेगा यह ग्रे कोर्ड है आपका जो कि मैंने आपको बताया नहीं है बता दूँगा आगे पहले इसको धियान रखेगा ठीक है अब यहां पर भी आप सेम करिए देखे इधर चार सेल है हम इधर कर दिये बी कोई गलत नहीं होगा ठीक ना लेकिन हम असान करने के लिए सिर्फ ले रहे हैं जो पहले आ रहा है हम उसको कर दिया ठीक है यह चलो ऐसे आप कर लो कोई अंतर नहीं पड़ेगा इधर हम लिए ए बी और यहां लिए क्या सी इसको क्या करोगे सी बार और सी यह ए बार बी ब बी बार हो गया राइट चले इसको हम भर देता हैँ अब भड़िए खुछ से भी भरने का ट्राइक केज़े देखे यहां पर क्या लिख सकते हैं A बार बी बार सी यह कैसे लिखंद हैं यहां वाला लिए और इसका यहां लिए यह यह फशनाया यहां यहां देखे यहां ए अब इधर से लिए बार, यह हो गया B C या गया C, ठीक है, यह गया A B C यह आ गया A B C वार, ठीक उसी प्रकार से इसको भी आ भर सकते हैं, यहां पर थोड़ा सा जिसमें कर दीया यहां, यह बबार नहीं होगा, यहां पर क्या होगा A bar B हो, right हो जाएगा, आप इसको भढ़िएगा खुच से यहां पर मैं एक लिए दे रहूँ, जिसे यह होगा A bar B bar C हो जाएगा, ठीक है यह हो जाएगा A bar B C bar, यह होगा A B C, और यह होगा A B bar और C, इसको आप भढ़ लिजेगा भढ़ी ही लिजिए तो बहतर है A bar B और यह C bar, ठीक है यहां पर देखें, C होगा ना कि C bar होगा तो A की यहां पर भी आप इसको सुणार लिजेए ठीक है C हो गया, यह हो गया A bar B और C ठीक है ना, यह हो गया A, B, C यहां पर C bar होगा और E होगा A, B bar और C मिला लिजे एक बार, देखें यह C bar है, यहां होगा C bar यह A bar B, C bar A, B, C bar A, B bar और C bar, राइट यहां होगा A, B bar C A bar B, C ना, C bar ठीक है A bar B और C यह होगा A, B, C और यह होगा A, B bar C होगया, सेम चीज यहां पर कोई confusion नहीं होना चाहिए, अब सेम आईए हम लिख रहे हैं क्या, SOP के लिए जो complemented होगा वो 0 जो uncomplimented होगा आईए, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1 0, 1, 1, 0, 1, 0 यहां पर फिर क्या हो जाएगा यह 1, 0, 0, 1, 0, 1 यह 1, 1, 1, और यह 1, 1, 0 अब इसको आप number वाला में है count करके भर दीजिया, भरी सकते हैं यह हमारा क्या होगा, 0, यह 1 यह हमारा क्या होगा, 2 यह 3, यहां पर आजाए, यह होगा 4 यह होगा 5, यह होगा 6 और यह हमारा होजागा, क्या? साथ हो जागा, ठीक है न? अब इसको आप ध्यान रखेगा, आप सेम चीज़ इसमें भी कर लिजएगा, ठीक? और मैं कर दे रहा हूँ अब जैसे फिर यहां पर दिया रहेगा मान लिजे F, A, B, C अब यहां पर कुछ भी दिया रहेगा आपका मान लिजे, मिन्टम में 0, 2, 4, 8, 6 तो आपका जो दिया रहेगा, वो हाई रहेगा बाकिसाद लोड हैगा, मने जो दिया रहेगा उसको हम 1 मानेंगे, और बाकिसाद को 0 मान देंगे, खिलिए, आगे बढ़ते हम लोग लास्ट इसका देख लेथेंगे, पहले 4, 4 vooriden 4, 4 variable दिखें, 4 variables में आपके पास number of cell कितना था number of cell था 2 पर power 4 मने कיא 16, ठीक, 16 ठीक, 16 था तो 16 जब आपके पास variable है तो 16 variable के लिए आप क्या करिए एक बड़ीआसा बना लिजे, आड़ाम से इसको लिखने में साहुलियत होगा राइट चलिए उसके बाद आगे इसको हम लोग कर लेते हैं चार वेडियेवल के लिए बना लेंगे एक दो और ये तीन हो गया ठीक है यहां से हम लोग एक कर लेते हैं यहां से दूसरा हो जाएगा यहां से तीसरा हो जाएगा अराम से पहले आप इसका कितना तूटल सोला सेल बनाना है आप सोला सेल बना लिजी ठीक है चलिए इसको बना दीजिया प्रटाक से जल्दी-जल्दी कर लिजिया आप भी चलिए हो गया आपका यह हो गया चलिए इसको आप लोग क्या करियेगा देखें यहां से आप लिखें इधर A B लिख देते हैं इधर C D लिख देते हैं बड़ी अबल क्या होगा A B C और D चलिए यहां पर आई यह C बार D बार C बार D C D C D बार इधर भी आते हैं A बार B A बार B यह हो गया A B और यह हो गया A B बार इसको अगर लिखना हो क्या लिखेगा A बार B बार C बार D बार A बार B बार C बार D A बार B बार C और D यह हो गया A बार B बार C और D बार ठीक है इसको लिखेए A बार B C बार और D बार यहां जाए यह A बार B C बार D A कंप्लिमेंट B C D A कंप्लिमेंट B C D का कंप्लिमेंट ठीक है ना उसके बाद जब आप इसका इसका बात करेंगे A B C का कंप्लिमेंट फिर ये A B C कंप्लिमेंट D ये A B C D ये क्या होगा A B C और D का कंप्लिमेंट A B का कंप्लिमेंट C का कंप्लिमेंट D का कंप्लिमेंट A B का कंप्लिमेंट C का कंप्लिमेंट D ये हो गया A B का कंप्लिमेंट C और D ये हो गया A B का कंप्लिमेंट C और D का कंप्ल ठीक है अब यहां पर आप इसको सजा दीजिए फिर से वहाई सेम काम आपकर यहां पर यह हुगा 00000001 0000 यह 001 और यह हो गया आपका ठीक है 01 00001 01 01 01 01 01 01 01 01 01 0 लिखिए साथ में लिखते चलिए रो और खांखे यह यह हो गया इस में प्यहJust one और 0 खांखे दिऎRO 01 01 001 और यह 10 01 01 0110 रूँग प्या आपको आप इसको क्या क्या है वो जो संख्या है अब भुली दिजिया इसको हम क्या निक सकते हैं जीरो यह टूद कोड प्रेम सब्सक्राइं है सब्सक्राइब साथ एक आप यहां जाएए ठीक है चारदू छो एक साथ ठीक है यह क्या हो जाएगा आपको देखिए चारदू छो हो गया और यह हो गया आपका इसको लिखे यह कितना हो जागा अचार बाड़ा और यह कितना होगा अचार बाड़ा यह तेरा यह पंदरा और यह चोदा ठीक है ना यहां जाएए यह क्या होगा शिक्स 7 हो गया आपका यहां पर यह क्या हो जाएगा आपका देखिए यहां पर आपने उल्टा लिख दिया है ना तब तो हो रहा है ना दिक्कत यह दिखिए यह वन होगा जीरो और जीरो जीरो होगा यह ठीक ना तो यह क्या हो जाएगा आपका 8 यह 8 यह हमारा क्या हो जाएगा आठ और एक नौ यह क्या हो जाएगा आठ दस एक ग्याड़ और यह दस तो इस तरह से आप इसको पहले लिखिएगा ठीक है ना तो यह फोर वैरियेवल के लिए हो गया अगर याद कर ले रहा है तो अच्छी बात है नहीं याद हो पा रहा है तो कोई दिकत नहीं है घवराना नहीं है यह वाला सिक्वेंस आप याद रखेगा कि हम कैसे यह कॉलम को भर सकते हैं तो यह आप लिख लिजेगा आज हम लोग इतना ही रखेंगे कैसे के मैप में बना सकते हैं कैसे एसोपी को कनवर्ट कर सकते हैं हम टेवल के मदद से कैसे हम सॉल्व करेंगे यह सब हम नेक्स लास में देखेंगे तो आज के लिए इतना ही फिर मिलता है नेक्स लिक्शन में बंदबाना